Tata Motors के शेयर को लेकर सभी के अपने अलग अलग विचार हैं, पर क्या आप लोगों को पता है Tata Motors में अगर किसी ने सिर्फ चालीस रुपए की इन्वेस्टमेंट की थी तो आज के समय पे उस चालीस रुपए की इन्वेस्टमेंट की वैल्यू छियानवे लाख रुपए से भी ज्यादा हो चुकी है। साथ ही अगर किसी ने सिर्फ सौ शेयर्स खरीदे थे तो वो शेयर्स आज के समय पे अट्ठारह हजार से भी ज्यादा शेयर्स में कन्वर्ट हो चुके हैं। कैसे ये सारी चीजें पॉसिबल हो पाई है, आज की वीडियो में हम लोग यही जानने वाले हैं। आज हम जानेंगे कंपनी की स्टॉक स्प्लिट की हिस्ट्री, कंपनी की बोनस की हिस्ट्री, साथ ही कैसे कंपनी ने पिछले कुछ सालों में दो लाख चालीस हजार गुना से भी ज्यादा कैपिटल ग्रोथ दी है। बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे और जानते हैं कैसे ये सारी चीजें पॉसिबल हो पाई हैं।
तो Tata Motors का जो शेयर अभी आपको पाँच सौ बीस रुपये पे देखने को मिलता है, एक ज़माना हुआ करता था जब वो 40 पैसे पे भी ट्रेड करता हुआ नज़र आता था। मैं बात कर रहा हूँ 1977 की। अगर उस समय पे किसी ने 40 रुपए की भी इन्वेस्टमेंट की, यानी कि 100 शेयर्स भी अगर कंपनी के खरीदे, तो आज के समय पे वो करोड़पति बन चुका है। हालांकि टाइम पीरियड बहुत बड़ा रहा है, बट इन बिटवीन अगर हम देखें तो ज़रूरी नहीं है कि आप भी इतने लंबे टाइम पीरियड के लिए होल्ड कीजिए। आप अगर 20 साल के लिए, 25 साल के लिए भी होल्ड करते हैं तो इसी तरीके से ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी। अब हम एक जर्नी स्टार्ट करते हैं कि सपोज कीजिए 1977 में जो 40 पैसे का शेयर था, आपने वो 100 शेयर्स खरीदे, तो आपका जो टोटल इन्वेस्टमेंट रहा 40 रुपये का रहा। उस समय के हिसाब से 40 रुपये भी एक अच्छा खासा बड़ा अमाउंट था, और आज के समय पे अगर हम 40 रुपये को देखें तो बहुत ही छोटा माइनर सा अमाउंट नज़र आता है। बट जो जर्नी स्टार्ट हो रही है वो सिर्फ 40 रुपये की इन्वेस्टमेंट और 100 शेयर्स के साथ स्टार्ट होती है। 1977 में ही कंपनी ने पहली बार बोनस अनाउंस किया और बोनस जो दिया गया था वो था वन रेशो फाइव का, यानी कि 5 शेयर के ऊपर आपको एक शेयर एक्स्ट्रा मिलेगा। तो जो 100 शेयर्स थे वो कन्वर्ट हो गए हमारे बोनस के बाद 120 शेयर में। उसके बाद कंपनी ने 2 साल बाद फिर से कॉरपोरेट एक्शन किया। यहाँ पर कंपनी ने उन्नीस सौ उनासी में फिर से बोनस दिया और इस बार जो बोनस दिया गया वो था टू रेशो फाइव का। एंड जो हमारे 120 शेयर थे अब वो कन्वर्ट हो चुके थे 168 शेयर में। उसके बाद कंपनी ने फिर से एक बार बोनस की अनाउंसमेंट की। इस बार कंपनी ने बोनस उन्नीस सौ बयासी में दिया था एंड अगर हम बात करें तो टू रेशो फाइव के रेशो में ही फिर से दिया गया। और इस बार जो हमारे एक सौ अड़सठ शेयर थे अब वो बढ़कर हो चुके थे 232 शेयर। तो अगर आप देखो 100 शेयर्स ऑलरेडी 5 साल में डबल से ज़्यादा हो चुके हैं। वापस कंपनी ने फिर से बोनस का अनाउंसमेंट किया, इस बार टाइम पीरियड थोड़ा ज़्यादा रहा एंड उन्नीस सौ पचानवे में इस बार कंपनी की तरफ से बोनस का अनाउंसमेंट हुआ और जो बोनस दिया गया वो दिया गया थ्री रेशो फाइव का। 232 जो शेयर थे वो अब बढ़कर हो चुके थे 368 शेयर।
नेक्स्ट ईयर उन्नीस सौ छियानवे में कंपनी ने स्टॉक स्प्लिट का अनाउंसमेंट किया एंड उस समय पे फेस वैल्यू सौ रुपये होती थी, तो सौ रुपये की फेस वैल्यू को दस रुपये में कन्वर्ट किया गया। तो तीन सौ अड़सठ शेयर जो थे अब वो दस गुना बढ़ चुके थे, वो टोटल हो चुके थे छत्तीस सौ अस्सी शेयर। उसके बाद कंपनी ने फिर थोड़ा सा लंबा टाइम पीरियड लिया एंड दो हज़ार ग्यारह में फिर से एक और कॉर्पोरेट एक्शन और इस बार स्टॉक स्प्लिट हुआ, दस रुपये से दो रुपये फेस वैल्यू को किया गया। तो एक शेयर जो था वो पाँच शेयर में कन्वर्ट हो गया। छत्तीस सौ अस्सी शेयर जो थे वो अट्ठारह हज़ार चार सौ शेयर में कन्वर्ट हो गए। टोटल टाइम पीरियड अगर आप देखोगे तो लगभग लगभग चौंतीस पैंतीस साल का यहाँ हो चुका था। उसके बाद अगर हम देखें कंपनी की तरफ से अभी तक कोई कॉर्पोरेट एक्शन नहीं हुआ है, बट अगर हम नंबर ऑफ शेयर्स की बात करें तो सौ शेयर आज के समय पे अट्ठारह हज़ार चार सौ शेयर में कन्वर्ट हो गए। चालीस रुपये की इन्वेस्टमेंट की करंट वैल्यूएशन निकालें तो अट्ठारह हज़ार चार सौ share multiply five twenty current stock का जो प्राइस है, वैल्यूएशंस निकल कर आती हैं पचानवे लाख अड़सठ हज़ार। प्लस कंपनी ने इन बिटवीन कुछ डिविडेंड्स भी दिए हैं, तो ओवरऑल अगर हम देखें तो छियानवे सत्तानवे लाख रुपए तक की वैल्यूएशन चालीस रुपए की इन्वेस्टमेंट से बन चुकी थी। टोटल रिटर्न्स की मैं अगर बात करूं दो लाख उनतालीस हज़ार दो सौ गुना के रिटर्न्स अभी तक मिले हैं। जो वैल्यूएशंस हम चालीस रुपये देख रहे हैं एक्चुअल में वो चालीस रुपये आज के समय पे नियरली वन करोड़ हो चुका है। तो ये पावर होती है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की। इसलिए मैं आप लोगों को बोलता हूँ अगर आप भी एक इन्वेस्टर हैं तो हर डिप में ऐड करके छोड़ दीजिए एंड एटलीस्ट पंद्रह बीस साल का विजन रखिए। पहले जो ग्रोथ थी वो काफ़ी फास्ट हुई, अभी मार्केट में वॉलेटिलिटी ज़्यादा है, ग्रोथ अप डाउन होती रहती है, बट लंबे समय की अवधि में आपको हमेशा अच्छे रिटर्न मिलते हैं। इसी तरीके की ऑलरेडी हमने कुछ और वीडियोस भी पोस्ट की हुई है, जैसे आईटीसी के बारे में भी बताया है, विप्रो के बारे में बताया है, मदरसन सुमी वायरिंग के बारे में बताया है, मदरसन सुमी के बारे में बताया हुआ है। तो अगर आप लोग चेकआउट करना चाहें तो चैनल पर विजिट करके चेकआउट कर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो को मैं एंड करता हूं। उम्मीद करता हूं जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो मेक श्योर लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड अगर आप tata motors के शेयर को होल्ड करते हैं तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा आपके पास कितनी क्वांटिटी है।